तो इस सीरीज़ का ये वीडियो नंबर पाँच है। हम लोग इससे पहले चार वीडियो कर लिए हैं। जो लोग चार videos नहीं देखे हैं मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो हम लोग आते हैं इस वीडियो के क्वेश्चन नंबर वन पे। वन क्या बोलता है कि in triangle A B C if angle A is पचपन degree and angle C is अस्सी degree then which one is true. ठीक है, तो हमको ये चारों में से कौन सही है वो चूज़ करना है। ठीक है, और गिवन क्या है, एक ट्रायंगल गिवन है, एक ट्रायंगल गिवन है इस तरीके से, ट्रायंगल ए बी और सी ट्रायंगल है। एंगल ए कितना है, एंगल ए है वो है पचपन डिग्री है। ठीक है, और एंगल सी कितना है, एंगल सी है वो है अस्सी डिग्री है, अस्सी है, अस्सी डिग्री है। ठीक है, तो हम पहले यहाँ से एंगल बी निकालेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास ऑप्शन में, चारों ऑप्शन में सिर्फ साइड को कौन किससे बड़ा है छोटा है वो हमको दिखाना है। ठीक है, तो हम तीनों एंगल निकाल लेंगे। अगर हम तीनों एंगल निकाल लेते हैं तो उससे हम जज कर पाएंगे कि कौन साइड किससे बड़ा है किससे छोटा है। ठीक है, हम लोग हम लोग साइड का मेजरमेंट हम लोग उसके अपोजिट एंगल से कर सकते हैं। कैसे देखते हैं, तो हम लोग पहले ये तीनों एंगल निकाल लेंगे। अस्सी और पचपन, एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस में से एक सौ अस्सी में से एक सौ पैंतीस गया तो शायद फोर्टी फाइव। ठीक है, ये हुआ फोर्टी फाइव डिग्री। अब हमको देखना है, पहले ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन वन में क्या है, ए बी है जो ए सी से बड़ा है। ए बी, ए बी कहाँ पे है, ए बी ये है और वो ए सी से बड़ा है। ठीक है, जो ए बी है वो ए सी से बड़ा है, ये तो ठीक है। हम लोग साइड को मतलब कैसे देखते हैं, ठीक है, जौन सा एंगल बड़ा होता है उसके सामने वाला साइड हमेशा बड़ा होता है। क्यों, जैसे समझते हैं, जैसे कि हम एक साइड लिए हैं फाइव सेंटीमीटर का, ठीक है, इससे हम एंगल बनाएं कहीं भी, ठीक है, इससे हम एंगल कहीं भी बनाएंगे वो एंगल सेम ही रहेगा। ठीक, हम इससे अगर एंगल हम यहाँ बनाते हैं इस तरीके से तो, तो जितना एंगल ये वाला है उतना ही एंगल, सपोज मानते हैं ये एंगल तीस डिग्री का है तो ये एंगल भी तीस का ही होगा। ठीक है, हम चाहे एंगल चाहे कहीं बनाएं, एंगल हम कहीं बनाएं वो एंगल हमेशा सेम ही होगा। ठीक है, वो एंगल हमेशा तीस डिग्री होगा। ठीक है, जैसे कि अगर हम अगर हम इस लेंथ का डबल ले लेते हैं, जैसे कि हम एक साइड ले लिए टेन सेंटीमीटर का, तो इससे जो हम एंगल बनाएंगे ना वो हमेशा इससे दुगना होगा। ठीक है, मतलब कि जो साइड बड़ा है उससे के सामने वाला एंगल हमेशा बड़ा होता है, या फिर उसका रेसिप्रोकल, जो एंगल बड़ा है उसके सामने वाला साइड हमेशा बड़ा होता है। तो ये एंगल बड़ा है, अस्सी बड़ा है, तो जो ए बी है, जो ए बी है वो सबसे बड़ा होगा। ठीक है, जो ए बी है वो सबसे बड़ा होगा। ठीक है, और फिर अब आते हैं हम किसमें, फोर्टी फाइव और फिफ्टी फाइव में बड़ा कौन है, एंगल ए बड़ा है, तो जो बी सी है, जो बी सी है ए बी से छोटा होगा, जो बी सी है वो ए बी से छोटा होगा, लेकिन बड़ा किससे होगा, बड़ा होगा ए सी से। ठीक है, हम एंगल को पहले मेजर करते हैं। ठीक है, हम लोग उसके अकॉर्डिंग सारे साइड्स का मेजरमेंट को हम लोग निकाल सकते हैं। सबसे बड़ा एंगल कौन सा है, अस्सी है, तो सबसे बड़ा साइड कौन सा हो जाएगा, ए बी हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद कौन सा है, 55 है, सामने में कौन है, सामने में बी सी है, तो सेकंड में बी सी आ गया, ठीक है। 80 डिग्री बड़ा है, फिर 55 डिग्री बड़ा है, फिर कौन सा 45 डिग्री बड़ा है, ठीक है। तो ये हुआ इस क्वेश्चन का आंसर। जितना एंगल बड़ा होगा उसके सामने का साइड उतना ही बड़ा होगा, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन आप सबको समझ में आ गया होगा। तो इसका option number A B, B C और ए सी, शायद क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर 4 इसका सही आंसर है। तो हम आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2 पे। क्वेश्चन नंबर 2 क्या बोलता है, the centre of a circle O and P T is a tangent at T. अच्छा, P T is, B C is a diameter of circle and B C is extended to meet, it meet the tangent P, ठीक है। If given that P C square. अच्छा, एक सर्कल इस तरीके से है, पहले हम एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं। एक सर्कल इस तरीके से है, ठीक है। एक टेंजेंट है, पॉइंट पी इस तरीके से, पॉइंट पी यहाँ पे है, पॉइंट पी है और ये पी टी एक टेंजेंट है, ठीक है। पी टी एक टेंजेंट है इस तरीके से, पी टी हम इसको टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं ऐसे, पी टी एक टेंजेंट हो गया, ठीक है। इस, यहाँ पी टी एक टेंजेंट हो गया। और क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आप लोग क्वेश्चन पढ़िएगा। पी टी एक टेंजेंट है, बी सी इसका डायमीटर है, समथिंग यहाँ पे एक इसका सेंटर है ओ है, बी सी है जो इसका, इसका जो बी सी है वो, इसका जो बी सी है वो डायमीटर है, ठीक है। और जो बी सी है वो मतलब जा करके एक्सटेंड होकर के पॉइंट पी पे मीट कर रहा है, ठीक है। तो बी सी इसका है जो डायमीटर हो गया इस तरीके से, बी और सी इसका डायमीटर है, यहाँ पे टी है, ठीक है। और क्या पूछ रहा है हमसे, B C is equal to, sorry P C, P C is equal to कितना है, ये है 4 सेंटीमीटर है, ठीक है। और P T is equal to 8 centimetre, ये है 8 सेंटीमीटर। और हमसे पूछ क्या रहा है, find the radius of circle, तो हमको रेडियस निकालना है। रेडियस से पहले हमको ये बी सी जो डायमीटर है, जो बी सी डायमीटर है हमको पहले वो निकालना पड़ेगा। तो हम कैसे निकाल सकते हैं, हमारे पास एक रिजल्ट है, एक प्रूफ है, वो क्या है कि अगर कोई बाहरी पॉइंट से टेंजेंट आ रहा हो, ठीक है, अगर वो एक टेंजेंट हो और वो एक मतलब सर्किल के बीच से क्रॉस कर रहा होता है, सेकंड जिसको बोलते हैं, अगर वो ऐसा होता है तो हम लोग क्या करते हैं, पीटी का स्क्वायर इज इक्वल टू पूरे का गुना, ठीक है, पीबी इंटू किसका गुना, सीपी का गुना। ये हमारे पास रिजल्ट होता है, हमको इसको याद रखना पड़ेगा। अगर फिगर ऐसा है तो हम लोग इसको पीटी का स्क्वायर, मतलब कि ये, ये प्रूफ होता है, ये प्रूफ हम लोग ट्रायंगल को सिमिलर करके कर सकते हैं, ठीक है। अगर उतना करने गया तो फिर वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, बस हम इस चीज़ को याद रखते हैं, ठीक है। इसको हम लोग स्टार मार्क कर लेते हैं, इसको हम याद रखेंगे, ठीक है। तो ये हमारे सामने प्रूफ है, इस पर हम पुट करते हैं। पीटी कितना है, पीटी वो है, आ, इसको भी हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है। ऐसे हम बीसी को मान लिए एक्स, ठीक है, बीसी को हम एक्स मान लिए, तो पीटी कितना है, आठ का स्क्वायर हो गया, ठीक है। पीबी, पीबी मतलब क्या, एक्स प्लस फोर, यहाँ पे हम लोग एक्स प्लस फोर कर लिए, कोई दिक्कत, इंटू सी पी कितना है, सी पी है वो है फोर, ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत होना चाहिए। Sixty four is equal to x मतलब फोर एक्स प्लस कितना, सोलह, ठीक है, ये हो गया। यहाँ से ये इधर आ जाएगा तो यहाँ कितना हो गया, सोलह, सिक्सटी फोर माइनस सोलह is equal to four x, छः चार में से ये हो जाएगा आठ हो जाएगा, ठीक है, पाँच में से एक गया तो चार is equal to four x, यहाँ तक दिखाई तो पड़ना चाहिए, फोर एक्स हो गया। अब हम यहाँ आते हैं, यहाँ से अगर जो हम एक्स निकालते हैं तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर्टी एट इंटू फोर, इसको हम काट सकते हैं कितना बार में, ट्वेल्व टाइम में, ठीक है, कट गया। ये एक्स क्या है, एक्स हमारा डायमीटर निकला है, इसको हम लोग अगर जो आधा कर देते हैं, इसका आर कितना हो जाएगा, इसका आर हो जाएगा एक्स अपॉन टू, मतलब कि बी सी का आधा कर दो तो हो जाएगा कितना, बारह बटे दो, मतलब कि छः इसका रेडियस हो गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर छः कहीं मिल रहा है, ऑप्शन नंबर छः, ऑप्शन नंबर बी सही इसका आंसर है, ठीक है। हमने इसमें क्या करा है, ये हमारे सामने ये गिवन है सारा कुछ, ठीक है। क्वेश्चन ये है, थोड़ा लंबा क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है, ये हम ये रिजल्ट होता है, इसको हम लोग याद रखते हैं, ठीक है। बाकी बस वैल्यू पुट करा है मैंने और एक्स निकाल लिया है। एक्स क्या है, एक्स हमारा डायमीटर है, उसका आधा कर देंगे तो इस सर्कल का रेडियस निकल जाएगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। शायद आप लोग को यहाँ पे दिखाई नहीं पड़ रहा होगा, इसको हम ट्वेल्व अपॉन टू कर लेते हैं, सिक्स से कट के आंसर हमारे सामने आता है, ठीक है। यहाँ पे दिखाई नहीं पड़ने का ना, इसको हम इसी चीज़ को हम यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है। ये हुआ हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर हम थ्री पे आते हैं। तो हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, in the following figure which of the following statement is true. ये फिगर गिवन है क्वेश्चन में, इसमें कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है, वो निकालना है। कुछ फिगर ऐसा दिया हुआ है, यहाँ पे ए है, बी है, सी है, एंगल बी पे नब्बे डिग्री है और एक ऐसे है लाइन ड्रॉ किया हुआ इस तरीके से, यहाँ पे सी है, ठीक है, और क्या गिवन है, हम्म, और ये वाला है जो तीस डिग्री है और ये वाला है जो वो भी तीस डिग्री है, ठीक है। और क्या बोल रहे हैं, और कुछ इसमें गिवन है नहीं, बस अगर ये तीस ये तीस मतलब कि ये पूरा कितना हो गया, ये पूरा हो गया साठ हो गया, ये साठ ये नब्बे, तो ये ये वाला कितना हो गया, ये वाला हो गया तीस डिग्री, ठीक है। अब ऑप्शन ए पे आते हैं, ठीक, इस क्वेश्चन को चेक करेंगे ऑप्शन से ही।
A B is equal to A C, क्या A B is equal to A C हो सकता है? A B is equal to A C बिल्कुल नहीं होगा। A B is equal to A C कभी पॉसिबल है ही नहीं। A B, A B is equal to A C कभी पॉसिबल है? कभी नहीं पॉसिबल है। मतलब कि जो ए सी है वो ए बी का पार्ट है, बराबर तो होगा नहीं कभी। ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया। ऑप्शन टू पे आते हैं, A B is equal to B D, A B कहाँ पे है? A B is equal to B D, B D B D B D B D B D, अच्छा डी यहाँ पे है, डी कहाँ पे है? और इसको गलती कर दी हम, समथिंग यहाँ पे है, यहाँ पे ए है, ठीक है, यहाँ पे ए है, यहाँ पे ए है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, इरेज करते हैं, यहाँ पे ए है, हम्म, यहाँ पे सी है, यहाँ पे डी है, ठीक है, यही क्वेश्चन है। हम ऑप्शन फिर से देखते हैं, A B is equal to A C, option one में क्या है, A B is equal to, A B is equal to A C, नहीं, A B is equal to A C कोई पॉसिबल नहीं है। ए सी के सामने कौन सा साइड है, जो ए बी है, जैसे कि हम ट्रायंगल लेते हैं, हम ये ऑप्शन वन का बात कर रहे हैं, ठीक, किस पे, जो A B is equal to A C given है, A B is equal to A C given है, उस पर बात कर रहे हैं, ठीक है। A B is equal to A C possible है, कैसे पॉसिबल है देखते हैं, पॉसिबल तो है नहीं वैसे। ए बी जैसे कि एक ट्रायंगल कौन सा ट्रायंगल, हम ए बी सी ट्रायंगल लेते हैं, इसमें जो सी ए है वो क्या है, सी ए एक हाइपोटेनस है, वो तो हमेशा बाकी दोनों साइड से बड़ा ही होगा, तो कहीं बराबर तो होने, होने से रहा ये, तो ऑप्शन वन गलती हो गया। ऑप्शन टू पे आते हैं हम, ऑप्शन टू क्या बोलता है, ऑप्शन टू बोल रहा है A B is equal to B D, A B, A B कहाँ पे है, A B is equal to B D, possible है? नहीं पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि ए बी यहाँ पे A B is equal to B D, B D यहाँ पे है, ए बी यहाँ पे है, ठीक है। हम लोग साइड को इक्वल कब कर सकते हैं, जब इसके सामने वाला दोनों एंगल आपस में बराबर हो, ठीक है। तो बी डी के सामने कौन सा है, वो है साठ डिग्री है, और ए बी के सामने कौन सा है, वो है तीस डिग्री है, ये भी बराबर नहीं होगा, मतलब ऑप्शन नंबर टू भी गलत हो गया। ऑप्शन थ्री पे आते हैं, थ्री में क्या बोल रहा है, A C is equal to B D, three में है A C is equal to B D, A C is equal to B D, A C कहाँ पे है, A C, A C, A C, A C, A C is equal to B D, B D possible है, ए सी के सामने नब्बे डिग्री, ठीक है, और कौन सा बी डी, बी डी के सामने है जो साठ डिग्री, पॉसिबल है ही नहीं, ये भी गलत हो गया, ठीक है। आते हैं ऑप्शन फोर पे, सही होना चाहिए, C A is equal to C D, C A is equal to C D, C A कहाँ पे है, C A, C A, C A, C A यहाँ पे है, ठीक है, सी ए यहाँ पे है, ये है सी ए है, सामने में कौन है, तीस डिग्री है, ठीक है, और सी डी कहाँ गया, सी डी यहाँ पे है, सामने में कौन है, तीस डिग्री है, हाँ ये बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर हमारा फोर सही हुआ। हम ऐसे क्वेश्चन को चेक करेंगे कैसे, हम बिल्कुल उसको चेक करेंगे ऑप्शन सही, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हुआ। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोलता है, क्वेश्चन नंबर फोर In triangle A B C angle B is equal to 70 degree, angle C is equal to 30 degree, ठीक है। एक ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल है इस तरीके से, एक ट्रायंगल है, ठीक है। Angle B is equal to हम मान लेते हैं ए बी और सी। एंगल बी कितना है, एंगल बी है जो 70 डिग्री है, ठीक है। और एंगल सी कितना है, एंगल सी है वो है 30 डिग्री है। तो हम एंगल ए कितना मान सकते हैं, एंगल ए 70 और 30 100, ये 80 हो गया, ठीक है। आपका क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ए डी और A E respectively on perpendicular on B C and bisector. अच्छा, जो ए डी है वो परपेंडिकुलर है किस पे, ए डी पे, बी सी पे परपेंडिकुलर है कौन, ए डी। और जो ए ई है वो एंगल ए को कर रहा है बाइसेक्ट, ठीक है। समझते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है, एक ए बी सी ट्रायंगल है जिसमें एंगल सी 70 डिग्री है, ठीक है, और angle, angle B 70 degree, angle C 30 degree है, ठीक है। इसमें बोल क्या रहा है, ए डी परपेंडिकुलर है साइड बी सी पे और ए ई है जो एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, मतलब कि ये वाला एंगल इज इक्वल टू कौन वाला एंगल, ये वाला एंगल, ठीक है। इसको हम एक्स मानते हैं, इसको भी हम लोग एक्स मानेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये 90 डिग्री है। बस क्वेश्चन ये गिवन है, हमसे फाइंड करने क्या बोल रहा है, D A E, D A E मतलब हमसे ये एंगल निकालने के लिए बोल रहा है। कौन सा एंगल, ये वाला एंगल, ठीक है। ये एंगल इसको हम आ, निकालने के लिए बोल रहा है। तो इसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, जब ये 80 डिग्री है तो ये एक्स वाला क्या 40 हो जाएगा, ठीक है। ये एक्स वाला क्या 40 हो जाएगा, ठीक है, ये 40 हो गया, ठीक है। जब हम यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि ये पूरा ये एंगल 80 है, तो जो ए ई है इसको बाइसेक्ट कर रहा है तो ये 40, ये 40 हो गया, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। अब आते हैं ट्राय-, कौन सा ट्रायंगल, ट्रायंगल में हम आते हैं ए बी डी ट्रायंगल में, ए बी डी ट्रायंगल में ये 90 तो ये भी 90 हो गया, ठीक है। अगर एक ट्रायंगल में एक एंगल 90 डिग्री का है और एक एंगल 70 गिवन है और हमको इसको निकालना है, ठीक है। अगर हमको इसको निकालना है, इसको, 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 अगर हमको इसको निकालना है तो हम क्या क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग एंगल कौन सा, एंगल बी ए और डी निकालना है, सम कितना होगा 180 होगा, ठीक है। तो हम यहाँ से कर सकते हैं angle B A D is equal to 180, ठीक है। यहाँ पे हम लोग इसको मिटाते हैं, ठीक है। हम लोग इस क्वेश्चन को यहाँ पे करते हैं, हम यहाँ इरेज करते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को नीचे करते हैं। हमको निकालना कौन सा है, हमको निकालना है एंगल बी ए डी निकालना है। तो 90 plus 70 plus angle B A D is equal to 180 degree. कौन से ट्रायंगल में, वो है ट्रायंगल कौन सा है, ट्रायंगल ए है, बी है और ट्रायंगल डी है। ट्रायंगल ए बी डी में एक एंगल 90 है, ठीक है, जो कि 90 गिवन है, 70 भी गिवन था। हमको एंगल बी सी डी निकालते हैं, ठीक है। अगर हम एंगल बी सी डी निकाल दिए तो हम लोग 40 में से कर देंगे माइनस किसको, बी सी डी को, तो कौन सा बचेगा, सिर्फ ये वाला बचेगा, ठीक है। मतलब ये वाला पूरा एंगल कितना था, ये पूरा एंगल 40 था, ठीक है। हम ट्रायंगल ए बी डी के हेल्प से हम लोग ये वाला एंगल निकाल लेंगे, ठीक है। और 40 में से ये पूरा 40 था और 40 में से हम ये वाले पार्ट को कर देंगे माइनस, तो क्या बच जाएगा, ये वाला पार्ट। तो हमसे यही तो खोज रहा था, तो हम करते हैं, तो angle B A D is equal to कितना हो गया, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ अस्सी minus ninety plus seventy one sixty, यहाँ वन सिक्सटी हो गया, मतलब कि angle B A D is equal to एक सौ बीस डिग्री, ठीक है, सॉरी बीस डिग्री, ओनली बीस डिग्री, ये है ओनली बीस डिग्री, ठीक है। जब ये वाला, जब ये वाला एंगल बीस डिग्री हो गया और ये वाला फोर्टी है, तो ये, ये वाला कितना बचा, सिर्फ ये वाला बच जाएगा बीस डिग्री, ठीक है। तो हमसे तो एंगल कौन सा, angle D A E is equal to forty minus twenty degree is equal to twenty degree, इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। समझते हैं फिर से हमने क्या करा है। क्वेश्चन गिवन क्या था, क्वेश्चन गिवन था एक ट्रायंगल है ए बी सी, जिसमें कि ए डी इसका परपेंडिकुलर है और ए ई है जो एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, और एंगल सी तीस डिग्री है, एंगल बी सत्तर डिग्री है, तो हम एंगल ए निकाल लिए, वो होगा अस्सी डिग्री, ठीक है। किससे, sum of angles of triangle से अस्सी आ गया, ठीक है। हम ये दोनों आपस में बराबर होगा क्योंकि जो ए ई है वो एंगल ए को बांट रहा है, ये एट्टी था पूरा पूरा, तो फोर्टी फोर्टी हो गया, मतलब ये वाला पार्ट पूरा फोर्टी हो गया, ठीक है। हम यहाँ नब्बे है तो यहाँ भी नब्बे ही होगा, ठीक है। हम ट्रायंगल कौन से, ए बी डी में दो एंगल हमको मालूम चल गया कौन सा, एक नब्बे एक सेवेंटी, तो हम एंगल ये निकाल लिए कौन सा, बी ए डी निकाल लिए, एंगल बी ए डी निकाल लिए, कितना आया, वो आया बीस डिग्री आया, ठीक है। जब ये पूरा फोर्टी है और ये बीस है तो यही बीस बचेगा, ठीक है। तो ये हुआ हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। तो हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे, आपको वहाँ पे दिख रहा होगा हम क्वेश्चन नंबर फाइव को पढ़ रहे हैं। फाइव क्या बोलता है, ए बी और A C are two chords of circle, ठीक है। A tangent at B and C meet at point P। अच्छा, एक ए बी और ए सी एक टेंजेंट है, दो टेंजेंट है सॉरी, एक ट्रायंगल इस तरह ड्रॉ कर लिए हम इस तरीके से, एक सर्कल ड्रॉ कर लिए, ठीक है। ए बी और ए सी, ए बी और फिर ए सी दो कॉर्ड है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, एक पॉइंट पी से टेंजेंट है, ठीक है, जो बी और सी पे मीट कर रहा है, ठीक है। पॉइंट पी हम यहाँ मानते हैं समथिंग, पॉइंट पी यहाँ मानते हैं, तो वो मतलब बी और सी पे इस तरीके से वो है जो टच कर रहा है, ठीक है। पॉइंट पी यहाँ हो गया, यहाँ पे पॉइंट पी हो गया, ये टच कर रहा है, ठीक, कट नहीं कर रहा, टच कर रहा है यहाँ पे, ये है। और क्या बोल रहा है कि angle B A C, angle B A C मतलब ये वाला एंगल कितना गिवन है, ये एंगल गिवन कितना है, वो है चौवन डिग्री, ठीक है, ये एंगल चौवन डिग्री गिवन है। हमसे पूछ क्या रहा है, measurement of angle B P C, अच्छा B P C, B P C हमसे ये पूछ रहा है, ठीक है। इसको हम कैसे कर सकते हैं, इसको हम कैसे कर सकते हैं, जैसे कि हम एक ड्रॉ करते हैं पहले सेंटर, ठीक है, समथिंग सेंटर यहाँ पे होगा, ठीक है। एक हम एज्यूम करते हैं कॉर्ड इस तरीके से, एक कॉर्ड एज्यूम कर लिया हम यहाँ पे, ठीक है, एक कॉर्ड एज्यूम कर लिए। अगर ये टेंजेंट है, ठीक है, इसको हम लोग, ये एक टेंजेंट है तो ये वाला एंगल, ठीक है, ये जब एक पी बी एक टेंजेंट है, ठीक है, और ये इसका रेडियस हुआ सेंटर ओ के साथ, ये रेडियस हुआ, ये ये हमेशा नब्बे डिग्री होगा, ठीक है। सिमिलरली वैसे ये भी नब्बे डिग्री होगा जब टेंजेंट है तो। और इसमें जब जब ये वाला एंगल 54 है, हाँ देखो कैसे, एक बी सी हम लोग एक कॉर्ड एज्यूम कर रहे हैं, बी सी कॉर्ड है, एक ही कॉर्ड से एक एंगल बन रहा है, कहाँ पे एक एंगल बन रहा है, सेंटर पे बन रहा है इस तरीके से, ठीक है। और एक एंगल कहाँ बन रहा है, एक बन रहा है सरकमफेरेंस बन रहा है। कैसे बन रहा है आप देख रहे हैं, देख ही रहे हैं आप लोग, ये है जो सरकमफेरेंस बन रहा है, और यही कॉर्ड से, कौन से कॉर्ड से, बीसी कॉर्ड से, इसको हम लोग ड्रॉ करते हैं अलग से, एक ऐसे सर्कल इस तरीके से है, ठीक है। एक बीसी यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे एंगल एक सरकमफेरेंस बन रहा है, वैसे एंगल यहाँ पे एक सेंटर पे बन रहा है, ठीक है। एंगल यहाँ पे ए है, यहाँ पे कितना है वो है 54 है, ठीक है। जब एक ही कॉर्ड से, एक ही कॉर्ड से दो एंगल बनता है, एक एंगल बन रहा हो सेंटर पे और एक बन रहा हो सरकमफेरेंस पे, तो सेंटर वाला एंगल हमेशा दुगना होता है किससे, सरकमफेरेंस वाले से। तो एक सौ आठ ये हो गया, ठीक है, वैसे ही एक सौ आठ ये हो गया, तो वैसे ही यहाँ पे एंगल कितना एक सौ आठ डिग्री हो गया, एक सौ आठ हो गया, ठीक है। ये समझ में आया कि नहीं आया? हम इस बात को कितना बार बोल चुके हैं कि अगर सर्कल में एक ही कॉर्ड से दो एंगल बन रहा होता है, एक सेंटर पे और एक उसी कॉर्ड को लेकर के सरकमफेरेंस पे, तो सेंटर वाला एंगल हमेशा दुगना होता है, ठीक है। ये चौवन तो ये वाला एक सौ आठ हो गया, ठीक है। अगर ये एंगल एक सौ आठ है और ये पूरा एंगल नब्बे डिग्री है, क्योंकि ये जो टेंजेंट है, तो नब्बे नब्बे कितना हो गया, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, नब्बे प्लस नब्बे एक सौ अस्सी प्लस एक सौ आठ प्लस हम एंगल एक्स मान लेते हैं, इज इक्वल टू कितना होगा, थ्री सिक्सटी होगा, क्योंकि एक बी, एक बी ओ सी पी क्या है, एक क्वाड्रिलेटरल है, तो क्वाड्रिलेटरल में तीनों, सॉरी उसमें चारों एंगल का सम कितना होता है, थ्री सिक्सटी के बराबर होता है। तो हम इसमें तीन एंगल तो हम निकाल चुके हैं, नब्बे नब्बे और एक सौ आठ, तो बचा कौन सा एंगल एक्स बच गया। हम यहाँ से नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी 180, ठीक है, प्लस 108 plus angle x is equal to 360 degree, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। जीरो एट एट हो गया, जीरो एट एट हो गया और वन वन टू हो गया, plus angle x is equal to 360 degree, ठीक है। तो हमको यहाँ से एंगल एक्स निकालना है, यहाँ पे दिखाई तो देना चाहिए, वैसे हम इसको ऊपर लिख देते हैं, ठीक है। एंगल एक्स निकालना है हमको, तो angle x is equal to कितना हो गया, 360 डिग्री माइनस कितना, दो सौ अठासी, दो सौ अठासी माइनस करेंगे, 10 में से 8 गया, 2, 5 में से 8 तो जाएगा नहीं, तो बच गया 7, ठीक है। यहाँ हो गया आंसर, ये तो 220 हो गया, मतलब कि angle x is equal to 72 degree. समझते हैं फिर से निकाले कैसे हम। क्वेश्चन क्या गिवन था, क्वेश्चन गिवन ये था कि सिर्फ एक ट्रायंगल, एक सर्कल दिया हुआ है, ठीक है, उसमें ए बी और ए सी कॉर्ड है, जो कि पॉइंट पी पे जो टेंजेंट आ रहा है वो सी और बी पे मीट कर रहा है, ठीक है, यहाँ तो क्वेश्चन था। और एंगल ए गिवन था 54 डिग्री, तो हम क्या किए, एक एज्यूम कर लिए कॉर्ड, ठीक है। हम लोग जो कॉर्ड पे जो जो एक ही कॉर्ड से दो एंगल यहाँ पे हम लोग बन रहा है, एक सेंटर पे बन रहा है और एक सरकमफेरेंस पे बन रहा है। तो सेंटर वाला एंगल हमेशा दुगना होता है किससे, सरकमफेरेंस वाले एंगल से। तो ये 54, तो ये वाला 108 हो गया, ठीक है, जो कि B O C P, B O C P एक, आ, एक क्वाड्रिलेटरल है, तो इसका चारों एंगल का सम 360 के बराबर होता है। तो तीन एंगल तो हमें पता था ही, हमने चौथा एंगल इस तरीके से निकाल लिया, वो था एंगल जो हमसे क्वेश्चन पूछ रहा था, एंगल पी, मतलब कि angle B P C is equal to 72 degree. Option number कौन सा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। तो ये रहा आज के पाँच, पांचों क्वेश्चन का सॉल्यूशन। हम लोग अब बात करते हैं जो हम लोग ने, अ, पिछले वीडियो में एक, अ, होमवर्क के तौर पर क्वेश्चन लिया था, वो क्वेश्चन क्या है, if the orthocentre and the centroid of triangle are same then the triangle is. अच्छा, जैसे कि ऑर्थोसेंटर और सेंट्रॉइड, ऑर्थोसेंटर क्या होता है, ऑर्थोसेंटर जैसे कि एक ट्रायंगल है, ठीक है, हम लोगों ने तीनों वर्टेक्स से ड्रॉ कर दिए परपेंडिकुलर इस तरीके से, जहाँ पे तीनों परपेंडिकुलर मिलता है उसको वो, उसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं क्या, उसको बोलते हैं ऑर्थो सेंटर बोलते हैं, ortho, ortho centre, ortho centre बोलते हैं, ठीक है। हमारे पास, अ, मेनली सेंटर, अ, दो तीन तरह के होते हैं, एक ऑर्थो सेंटर होता है, एक सेंट्रॉयड होता है। सेंट्रॉयड क्या होता है, जहाँ पे तीनों मीडियन आपस में मिलते हैं, और ऑर्थो सेंटर क्या होता है, जहाँ पे तीनों का परपेंडिकुलर आपस में मिलता है, वो होता है ऑर्थो सेंटर, ठीक है। तो ऐसा कौन सा ट्रायंगल है जिसमें कि मतलब ऑर्थो सेंटर और सेंट्रॉयड एक ही पॉइंट पे होता है, तो वो ट्रायंगल होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल। कौन सा होता है, वो ट्रायंगल होता है इक्विलेटरल इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। कैसे देखते हैं, जैसे कि एक ट्रायंगल इस तरीके से है, ठीक है, हम इसमें ड्रॉ करते हैं पहले मीडियन, किस लिए, ताकि हम इसे सेंट्रॉइड निकाल सकें। एक ड्रॉ कर लिए मीडियन इस तरीके से, मीडियन इक्वली बांटता है, ठीक है, मीडियन इक्वली बांटता है और फिर मीडियन है जो इक्वली बांटता है। तो ये हुआ ट्रायंगल ए बी सी का मीडियन हुआ, ठीक है। जब हम मीडियन ड्रॉ करते हैं तो बिल्कुल मीडियन वाले लाइन पे ही हम लोग परपेंडिकुलर को ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि इसका ऑल साइड्स आपस में बराबर है। हम लोग जब ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करेंगे तो ये दोनों एंगल आपस में बराबर आएगा, ठीक है, बराबर आएगा एंगल। अगर एक ही लाइन पे दो एंगल बराबर होता है तो वो एंगल हमेशा 90 डिग्री का होता है, ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। जब ये 90 डिग्री तो मतलब कि ये क्या है, ये भी एक परपेंडिकुलर ही तो है, मतलब कि मीडियन इक्विलेटरल ट्रायंगल में मीडियन और परपेंडिकुलर दोनों एक ही लाइन होता है, क्योंकि इसमें ऑल साइड्स ऑल एंगल आपस में बराबर होते हैं। इसमें कोई सा अलग से मीडियन या फिर कोई सा अलग से हम लोग परपेंडिकुलर ड्रॉ नहीं करते हैं। हम लोगों को मीडियन ही परपेंडिकुलर होता है और परपेंडिकुलर ही मीडियन होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सेंट्रॉइड और ऑर्थोसेंटर भी एक ही पॉइंट पे लाई करेगा, जहाँ पे मीडियन या फिर जहाँ पे उसका परपेंडिकुलर मीट करेगा। तो इसलिए उस क्वेश्चन का आंसर यही होगा कि मतलब इक्विलेटरल ट्रायंगल में ही ऑर्थोसेंटर और सेंट्रॉइड है जो एक ही पॉइंट पे मीट करता है। हम समझते हैं क्या ऑर्थोसेंटर क्या होता है उसको, ऑर्थोसेंटर जहाँ पे तीनों वर्टेक्स से परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं और वो एक ही पॉइंट पे मीट करता है, उसको बोलते हैं ऑर्थोसेंटर। और सेंट्रॉइड क्या होता है, जहाँ जिस ट्रायंगल में मतलब, अ, हम लोग कि तीनों वर्टेक्स से ड्रॉ करते हैं मीडियन, जहाँ पे तीनों मीडियन मीट करता है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, सेंट्रॉइड। लेकिन राइट एंगल ट्राय सॉरी लेकिन इक्विलेटरल ट्रायंगल में सेंट्रॉइड और ऑर्थोसेंटर दोनों एक ही पॉइंट पे होता है, ठीक है। तो ये रहा, अ, इस वीडियो का मतलब पिछले वाले वीडियो का क्वेश्चन का, अ, सॉल्यूशन। तो जो आज का होमवर्क है आपको वहाँ पे दिख रहा होगा, आपको इस क्वेश्चन का आंसर आपको है जो, अ, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखना है, ठीक है। बाकी हम लोग इस वीडियो में इतना ही करते हैं, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। उम, आगे आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, ठीक है। बाकी आपको तो पता है क्या करना है। तो हम लोग मिलते हैं अब अगले वीडियो में।